हेलो बच्चों, क्या हालचाल? I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, पढ़ाई झमाझम चल रही होगी बेटा। और इस समय आपको है ना थोड़ा बहुत इनडायरेक्टली आप बोल सकते हो, एक तो मोटिवेशन की भी ज़रूरत होगी बेटा, या कुछ ना कुछ धर्म संकट में आपका दिमाग फंसा होगा कि सर अभी भी अभी भी टेस्ट में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं हो पा रहा है, क्या दिक्कतें आ रही हैं। और अब हमें पता है बेटा बचा हुआ जितना भी समय हमारे पास है वो इतना ज़्यादा क्रूशियल है कि अब हमारा एक एक मिनट वेस्ट करना मतलब महापाप है हमारे लिए बेटा। इन छोटी छोटी गलतियों की वजह से कहीं ऐसा ना हो बेटा कि हमें अगले साल वापस है ना किसी का मुंह देखना पड़ जाए। तो सबसे पहले बेटा वो काम बिल्कुल जो आपकी गलतियां कर रही हैं, जो आपका टाइम किलिंग कर रही है, ऐसा कोई भी दोस्त आपका जो आपका टाइम ख़त्म कर रहा है, ऐसा कोई भी सोशल मीडिया नेटवर्किंग, आपकी कोई गेम की लत है, फलाना ढिमका जो भी आपके दिमाग में चल रहा होगा जिससे आपका टाइम वेस्ट हो रहा है बेटा, उसे पूरी पूरी तरह से आप दिमाग से निकाल दें, उस लत को छोड़ दें, उससे बस इतना बोलें कि थम जा जरा मेरे लिए, चार पाँच महीने बाद जब मैं JEE मेंस फर्स्ट अटेम्प्ट में 99 परसेंटाइल फोड़ दूंगा तब सब वापस करूंगा मैं, है ना। मान के चले बेटा उसके बाद हम हफ्ते भर का पूरा ब्रेक लेंगे JEE मेंस फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद, कि हफ्ते भर मैं पहले अपनी भड़ास निकालूंगा, सब काम करूंगा सर, उसके बाद मैं JEE मेंस के सेकंड अटेम्प्ट और एडवांस के लिए जुटूंगा। अभी से बेटा इतना सा छोटा सा वादा अपने आप से करें, है ना। तो आज आपका ज़्यादा कीमती समय नहीं लेते हुए बेटा मैं आज के कुछ छोटी सी क्या काम की बातें आपके लिए करने आया हूँ। How can I improve my speed in test बेटा, है ना। अगर आपको लगता है बेटा कि चमत्कार अपने आप हो जाएगा कि किसी दिन आप टेस्ट में जाओगे, है ना, और ब्रह्मा जी आके आपके सर पे हाथ घुमा के बैठ जाएंगे, जा वत्स आज के बाद तेरे हर टेस्ट में स्पीड अपने आप इंप्रूव हो जाएगी, तो ऐसा होने वाला नहीं है बेटा। इसके लिए बेटा बार बार मैंने बोला है, think like IITian, be an IITian. IITian की तरह सोचोगे तो ही iit बनने का दम रखोगे बेटा, तो ही iit बनने की लाइन में चलोगे, ठीक है जी। और iit की तरह क्या सोचना है कि स्पीड अपने आप नहीं बढ़ती बेटा। अगर हम मैं कार भी एक ड्राइविंग स्कूल में सीख के आऊँ बेटा, तो मुझे कार वाला सिखाते वक्त भी बोलता है भैया स्लो चलाओ, पहले परफेक्शन लाओ, पहले परफेक्शन लाओ, कार अपना गियर प्रॉपरली चेंज करो, ब्रेक सही टाइम पर दबाओ, है ना, स्पीड अपनी प्रॉपर मेंटेन करो ताकि वो है ना कभी सेकंड गियर में बंद हो जा रही, थर्ड गियर में बंद हो जा रही, पहले वो परफेक्शन रिक्वायर्ड होता है। तो कुछ मैं साइंटिफिक अप्रोच की बातें करूं बेटा, है ना, secret mantras to improve speed in exam. आपको काफ़ी चीज़ें पता होंगी बेटा, बट आप उन्हें फॉलो नहीं करते हो। आज के बाद अपने मन ही मन वादा करो कि सर मैं इन्हें फॉलो करूंगा। क्या पहली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा, बिल्ड स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट। जब तक बेटा आपके कॉन्सेप्ट ही स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे, आपको पता ही नहीं है कि उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में हो क्या रहा है, तो आपकी स्पीड बढ़ने का कोई चांस नहीं है बेटा। स्पीड उल्टे स्लो ही हो जाती बेटा। मैंने क्वेश्चन पढ़ा, उस क्वेश्चन में मुझे कुछ भी पल्ले ही नहीं पड़ रहा है ना कि हो क्या रहा है। कोई टर्मिनोलॉजी क्वेश्चन में आ गई, होमोजीनियस है ना, होमो ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल मुझे मतलब ही नहीं पता है, होमो ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल क्या होता है। लाइक छोटी छोटी बातें कर रहा हूँ बेटा, है ना, कि उस क्वेश्चन में कुछ आया और मुझे वो सिट्टी पिट्टी घूमे। इसलिए बेटा बिल्ड स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट। अभी भी जितना समय है, जो जो चैप्टर्स आपके हो चुके हैं उनकी बात अलग है, जो आगे हो रहे हैं उनमें तो बिल्कुल ध्यान रखें कि मुझे एक एक लाइन एक एक शब्द पर फोकस करना है, क्वेश्चन को प्रॉपरली पढ़ना है। If you have build the strong concept, it will help you understand the question in easy way and will increase your speed. अपने आप बढ़ा देगा बेटा, अपने आप बढ़ा देगा। सर इसकी शुरुआत कैसे करें बेटा? शुरुआत बेटा आप जो भी लाइव क्लास कर रहे हो, आप ऑफलाइन में हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, अपनी अटेंटिवनेस को बढ़ाओ, अपनी अटेंटिवनेस को। क्वेश्चन पढ़ते वक्त आपका माइंड प्रॉपरली एक्टिव होना चाहिए। एक दिन में चमत्कार नहीं होगा, करोगे तो होगा बेटा, ठीक है। डेली टारगेट बेटा, अपने आप को डेली टारगेट दो, है ना। Try to start daily basis targets for any topic और problem solving that will create the time bound environment. Meaning क्या है सर? भैया कोई भी टीचर आपको बेटा 50 क्वेश्चन होमवर्क में दे जा रहा है, 40 दे जा रहा है, तो वो नहीं बेटा कि 50 क्वेश्चन करते वक्त हम बस बिना बेसुध बस उठा के पेन कॉपी उठाई, शीट उठाई, हमने डीपीपी उठाई, सॉल्व करना चालू कर दिया। 50 क्वेश्चन है बेटा, अगर एक ही टॉपिक के हैं तो हमें भी पता है बेटा कि हमें एग्जाम में 2.5 मिनट लगभग मिलने वाले एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, उसमें जम्बल्ड क्वेश्चन होंगे। तो भैया अगर एक ही टॉपिक है, एक ही सब्जेक्ट है, तो मुझे मैक्सिमम 2 मिनट देना है एक क्वेश्चन को। तो अगर 50 क्वेश्चन है तो अपना टाइम लिमिट बेटा मोबाइल में 100 मिनट का सेट करके उसे साइलेंट मोड में करके एयरप्लेन, एयरप्लेन मोड में डाल के, ताकि किसी का फ़ोन वोन ना बजे बेटा, कोने में रख दो। 100 मिनट बाद आपको सचेत कर देगा आपका समय हो गया है। तो टाइम बाउंड प्रैक्टिस करना आपके लिए खूब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा इस समय। The time bounded goals help to develop more speed, है ना। अपने आप आपकी स्पीड बढ़ेगी बेटा, आपको भी मजा आने लगेगा, ठीक है। डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस भैया मस्ट है, मस्ट है, मस्ट है, मस्ट है, मस्ट है, मस्ट है। मतलब मेरा तो मानना है बेटा कि मिनिमम आप 35 से 40 क्वेश्चन हर सब्जेक्ट है ना, ठीक है भैया, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट वेरी कर सकता है, ठीक है, बट मिनिमम इतनी कोशिश जरूर करें, है ना। On daily basis try to solve question based on the topic you have covered. As until and unless you will not do question practice, it's difficult to understand how much you have learned. आप समझ ही नहीं पाओगे बेटा, ठीक है ना, कि आपको कितना समझ में आ रहा, और आप सोचोगे एग्जाम में स्पीड अपने आप बढ़ जाए तो वो पॉसिबल नहीं है बेटा, ये तो घर से ही है ना स्टार्टिंग होगी, ठीक है। Calculations, many students trap in calculation बेटा, उलझ जाते हैं, है ना। So do numericals on daily basis to improve the calculation part, इसीलिए करना जरूरी होता है बेटा, है ना। Start from basic calculation and move to some difficult calculation, it will make your calculation speed fast. मतलब सर किसी क्वेश्चन बेटा आप खुद ही सोच लो कि अगर इसकी जगह ये डाटा होता तो मान लीजिए मैं कैसे फास्ट कैलकुलेशन करता। मत करो हर क्वेश्चन में बेटा, बट अगर आप 30 क्वेश्चन कर रहे हो, कम से कम हर सब्जेक्ट में 3-4 क्वेश्चन में इतना सोच लो कि अगर ऐसा होता तो क्या होता। जैसे आर की वैल्यू है बेटा, हमें पता है आर की वैल्यू जूल वाली 8.314 होती है, है ना। अब वो कभी बेटा 8.314 दे देता है, कभी वो 8.31 दे देता है, तो इसलिए कह रहा हूँ नियरेस्ट इंटीजर में बेटा इससे आपका आंसर में फ़र्क आ सकता है। या अगर हम मोल लीटर वाली लीटर एटीएम पर मोल केल्विन वाली आर की वैल्यू बात करें, कभी वो 0.0821 देता है, कभी 0.08 दे देता है, ठीक है ना, कभी 1/12 दे देता है। इससे बेटा नियरेस्ट इंटीजर वाले क्वेश्चंस में डेफिनेटली आपका काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट आ जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा चेंजेस करके अपना कैलकुलेशन 0.08 सर देखने में खूब अच्छा लग रहा है, 0.082 आते ही थोड़ा सा मन जो है वो निराश सा हो जाता है, दिमाग ना एकदम गुस्सा आने लगता है दिमाग को कि यार क्या डाटा दिया है। और अगर 0.0821 हो जाता है बच्चों तो उसमें तो पूरी तरह से दिमाग काम करना बंद कर देता है। तो अपने दिमाग को ट्रेंड ही करके चलो कि ऐसा एग्जाम में भी मेरे साथ हो सकता है, ठीक है, तो डेफिनेटली आपको उसका भी फ़ायदा मिलेगा, ठीक है जी। प्रैक्टिस पेपर्स बेटा, कोई एक टॉपिक आपका ख़त्म हो जाता है पूर्ण रूप से, जिस पे आपने काफ़ी है ना डीपीपीज भी कर ली है, पीवाईक्यूज भी आपने अगर करना है तो कर लिए हैं, मॉड्यूल जो भी था वो भी कर लिया, उसके बावजूद भी बेटा, ठीक है ना, है ना, once on the completion of topic do some practice papers with that limit and maintaining exam environment, है ना। आप मान के ही चलो बेटा कि अब आप एग्जाम एनवायरनमेंट की तरह, है ना, अपने पेरेंट्स को, अपने मम्मी पापा को, अगर आप हॉस्टल में हैं तो बेटा रूम के बाहर लगा दो डू नॉट डिस्टर्ब, कि भैया मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, ठीक है। और अगर आपको लगता है सब डिस्टर्ब आपको कर ही रहे हैं तब भी, तो भले रात का ऐसा समय बेटा या अर्ली मॉर्निंग का ऐसा समय उठाओ जिसमें कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, और 2 से 3 घंटे का बेटा उस पर्टिकुलर टॉपिक का एक सेल्फ एनालिसिस है ना, प्रैक्टिस पेपर पहले डिज़ाइन करके जो भी आपको जिस भी तरीके से मिल सकता है, या कोई पर्टिकुलर आपके पास नया कोई भी बुक हो, मटेरियल हो, डीपीपी मिली हो, उसके हिसाब से आप सोच सकते हो कि चलो इसको सॉल्व करके मैं देखता हूँ। इससे भी आपकी स्पीड डेफिनेटली इंप्रूव होगी, है ना। Works on the time limit, ये तो बार बार मैं वही कर रहा हूँ, do reduce the time limit on daily basis to practice the question. मतलब पहले जिन क्वेश्चंस के लिए बेटा अगर सेम टॉपिक के पहले दिन आपने मान लीजिए 2 मिनट पर क्वेश्चन को दिया है, धीरे धीरे करके बेटा 15 दिन के बाद टारगेट रखो कि यार पहले ये 50 क्वेश्चन 100 मिनट में करे थे, अब मैं सेम टॉपिक के 50 क्वेश्चन 90 मिनट, 15 दिन तक अपने आप को पहले ट्रेंड करो, फिर 15 दिन बाद ये टारगेट बनाओ कि अब मैं यार 90 मिनट्स में करने की कोशिश करता हूँ, फिर थोड़ा सा और कम करके बेटा 88 मिनट्स है ना, 85 मिनट, इस तरह से, है ना, ठीक है। And try to solve the questions in more lesser time, this will make you self confidence for the final exam. इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपका बढ़ता है। मान लीजिए आपने बेटा 2 मिनट भी कम कर दिए तो 2 मिनट भी आपके लिए है ना बिल्कुल आपके जो कॉन्फिडेंस को है बेटा वो सातवें आसमान पे पहुंचाएगा कि यार मैंने 2 मिनट बचा दिए, मतलब एग्जाम में मैं अब मिनिमम एक क्वेश्चन ज़्यादा करने की पोजीशन में आ चुका हूँ। तो ये कॉन्फिडेंस आपको है ना इतना ज़्यादा बूस्टअप करेगा कि मज़ा आ जाएगा बेटा, है ना। एक्यूरेसी एंड एनालिसिस बेटा, है ना, मान लीजिए आपने 100 मिनट में 50 क्वेश्चन पूरे कर तो दिए बेटा, बट 50 में से 40 गलत निकला है, ऐसी ऐसा नहीं होना चाहिए बेटा, है ना। इसकी बजाय हम 30 क्वेश्चन ही कर पाएँ और वो सही करें वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि 30 सही है, मान लीजिए मैं पर क्वेश्चन के 4 मार्क्स भी रखूं, 120 आए बेटा, आपने पूरे 50 कर दिए और 40 तो खैर चलिए मैंने ज़्यादा बोल दिया, क्योंकि अगर आपने बिल्ड स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट कर लिया तो 40 तो गलत नहीं करोगे, बट आपने 15 भी गलत कर दिए बेटा तो 35 इंटू है ना, 35 इंटू फोर वन फोर्टी होता है और 140 में से 15 आपके जा रहे हैं 125। तो ये इफिशिएंट उतना अच्छा तरीका नहीं है। ओवरऑल आप मार्क्स वाइज देखोगे सर 5 नंबर ज़्यादा ही मिले, but it is not advisable. क्योंकि बेटा, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि अगर आप वो 15 जो 50 सही पूरे क्वेश्चन सही करने के चक्कर में आपने जो अपनी स्पीड अननेसेसरी बढ़ाई थी उस वजह से गलती हुई है, वो हो सकता है आपका 35 ही केवल सही होते तो आपको 140 मार्क्स दे रहे हैं। तो ये चीज़ ज़रूर समझे बेटा, नेगेटिव वाले पोर्शंस में हमें कम से कम जाना है, एक्यूरेसी हमारी ज़्यादा हो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बार बार मैं एक चीज़ और भी समझाता हूँ हमेशा कि भैया हमें 100% पेपर कसम खा के नहीं बैठना, 100% करना ही है। एग्जाम की बात करूँ बेटा, घर में तो 50 क्वेश्चन है आपसे, है ना, अगर उस 100 मिनट में नहीं बने हैं बेटा तो फिर आप बेटा दूसरे सब्जेक्ट को जो भी पढ़ रहे हो पढ़िए, अगले दिन बचे हुए क्वेश्चन को एक बार जरूर अटेम्प्ट करिए, क्योंकि अगर वो बचे हुए क्वेश्चन में से मान लीजिए आपसे प-, 35 क्वेश्चन बने, 15 नहीं बने बेटा, अब अगर अगले दिन उन 15 क्वेश्चन में से बेटा 5 भी बन गए तो आपको वो इतनी ज़्यादा बूस्टिंग देंगे ना, रॉकेट की तरह एक प्रोपोलेशन थ्रस्ट मिलेगा आपको, और यार बन गए। क्योंकि कई बार हम बेटा यही बोलते हुए हमने हमेशा बच्चों को सुना है, इतने वर्षों का जो अनुभव मैं आपके साथ साझा करूं कि सर घर आके वही क्वेश्चन वापस बन गए थे, ठीक है ना, घर आके वही क्वेश्चन वापस बन गए थे। तो बेटा घर में भी पहले जो घर में क्वेश्चन नहीं बने हैं डीपीपी शीट के, उनको एक बार अगेन अटेम्प्ट करने की कोशिश करो ना, अगर वो आपसे बन जाएंगे तो क्लास में ये आपका कॉन्फिडेंस टेस्ट में बढ़ा हुआ रहेगा कि यार मुझे कई बार कोई क्वेश्चन दोबारा पढ़ने पर आ जाता है। तो हम बेटा अगर मान लीजिए हमने पहले केमिस्ट्री से चालू करा, फिर फिजिक्स में गए, फिर मैथ्स में गए, और अभी आधा घंटा समय बचा है तो हम कुछ क्वेश्चन को वापस उठा सकते हैं, वापस उठा सकते हैं कि दोबारा पढ़ने पर मेरे से कई बार वो क्वेश्चन हो जाते हैं। और इसीलिए वो जो 50 क्वेश्चन मिनिमम जैसे आप कर रहे हो मान लो केमिस्ट्री के, उनमें टिक लगा लो जो पहली बार में नहीं बने, या आपको लग रहा है कि यार ये क्वेश्चन बन सकता था, अभी मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो analyse the accuracy of the solution you are practising, the analysis will help you understand the weaker part and work on it, है ना। If you start predicting your weakness after analysis of trial test, it will help you in the final exam. हर टेस्ट के बाद बेटा, हर जो आपने 50 क्वेश्चन की डीपीपी करी है, मत दीजिए ज़्यादा समय बेटा, 10 मिनट तो दे सकते हैं, 10 मिनट तो दे सकते हैं। मान लीजिए आपका शेड्यूल टाइट है, आपको तुरंत अगले सब्जेक्ट की तरह शिफ्ट करना है, अगले दिन वो 10 मिनट निकालिए बेटा, कि इसमें से 50 में से कितने क्वेश्चन हुए, कितने गलत हुए, तो इसका मतलब मैं अभी किन फॉर्मूलों को, किन कॉन्सेप्ट को नहीं ढंग से पकड़ पा रहा हूँ। कंसिस्टेंसी इन स्टडीज़ भैया सबसे इंपॉर्टेंट तो ये, इन सब पॉइंट्स का निचोड़ ये बेटा, ये सब चीज़ें तभी होंगी जब आप अपनी स्टडीज़ में कंसिस्टेंट हो। आप एक दिन तो जोश में 10 घंटे पढ़ रहे हैं बेटा, अगले दिन केवल 5 घंटे पढ़ रहे हैं कि सर एवरेज तो 7.5 आ गया, नहीं, ये एवरेज का रोल नहीं है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। ये कंसिस्टेंसी अपने माइंड को उस एग्जाम वाले जोन में ट्रेंड करने का जो समय है बेटा, वो उसी हिसाब से चलना चाहिए। If you make the consistency in your studies, this will keep you self motivated, which is very much required at the time of exam. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बेटा, एवरेज रूल यहाँ पर मत लगाइएगा, जो हमको छठी सातवीं आठवीं में घटिया से एक एवरेज बता दिया जाता है, है ना, कि एक दिन 15 घंटे काम कर लो, अगले दिन 5 ही घंटे करो, एवरेज देखो 10 घंटे आ गया। नहीं भैया, भैया दोनों दिन 8-8 घंटे करो, वो 15 और 5 20 से वो 8 और 8 16 घंटे ज़्यादा इफेक्टिव आपको आउटपुट देंगे, है ना, वो ज़्यादा इफेक्टिव आउटपुट देंगे। क्योंकि जिस दिन आप 15 घंटे का प्लान बना के बैठे हो, उस दिन भी आप साइकोलॉजिकल प्रेशर में और आप 15 घंटे पढ़ने, तो आपके दिमाग की इफिशियंसी तो वैसे ही कम हो गई। और जिस दिन 5 घंटे आपने प्लान बना, उस दिन आपका दिमाग वैसे डल चल रहा है और यार आज तो मैं 5 घंटे ही पढ़ूंगा, तो वैसे ठंडे मूड में वो आपको वो, वो जो एग्ज़ाम के 3 घंटे में प्रॉपर मुझे इफिशियंसी चाहिए वो आपको दे ही नहीं पाएगा बेटा, आउटपुट ही नहीं निकलेगा आपका। ठीक है जी, तो मैं उम्मीद करता हूँ बेटा कि ये सब चीज़ों को अगर आप धीरे धीरे अपनी डेली हैबिट में लाना चालू करें, क्योंकि अभी भी हमारे पास जो समय है पूरा अक्टूबर, पूरा नवंबर, पूरा दिसंबर, लगभग पूरा जनवरी बेटा, क्योंकि जनवरी में एंड में ही होगा पेपर, तो यहाँ पर अभी हमारे पास कुछ दिन सितंबर के भी हैं, तो 4 महीने काफ़ी अच्छा समय होता है बेटा। थोड़ा थोड़ा करके चेंज लाने की कोशिश करें, सफलता डेफिनेटली हमारे कदम चूमेगी। तो इस आशा के साथ बेटा कि आपको इस सेशन से कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और मुझे समय मिला तो मैं डेफिनेटली रिप्लाई भी करूंगा आपको। ठीक है, चलिए जी, मिलते हैं बेटा नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, love you all. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें, फड़ाफड़ी मचाएं। Think like IITian, be an IITian. जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Bye bye.
Motion है तो भरोसा है।